Hello everyone, welcome to our channel. This is Srishti Agarwal. तो मैं आप सभी क्लास नाइन्थ के स्टूडेंट्स के लिए लेकर आई थी वर्कबुक्स के सॉल्यूशन, जिसमें हमने इंग्लिश, गणित और विज्ञान के सॉल्यूशन देख रहे थे। तो इंग्लिश में हमने worksheet 40 तक कंप्लीट सॉल्यूशन देख लिया है। अगर आपने किसी कारणवश कोई भी वीडियो मिस कर दिया है तो आप हमारी चैनल की प्लेलिस्ट से चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर हम देखेंगे worksheet 41 को, worksheet 41 को, जिसमें समझेंगे पास्ट टेंस के मिक्स फॉर्म को। फर्स्ट क्वेश्चन है, complete the following sentence by filling the blanks with the correct form of verb given in the brackets. आपको करेक्ट फॉर्म ब्रैकेट में से क्या करना है, उसको करेक्ट करके सेंटेंस के अकॉर्डिंग उसे लिखना है कि वो पास्ट सिंपल टेंस का है, पास्ट कंटिन्यूस का है, या पास्ट परफेक्ट का है, या पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस का है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट सेंटेंस है, we visited blank the red, Red Fort last year. हमने विजिट किया रेड फोर्ट को लास्ट ईयर, तो यहाँ पर सिंपली विजिट का हो जाएगा विजिटेड। नेक्स्ट है, I blank admission into the school 2 year ago. मैंने एडमिशन लिया था 2 साल पहले, तो यहाँ हो जाएगा टेक का टुक, सेकंड फॉर्म आ जाएगी। नेक्स्ट है, आई टुक एडमिशन। ठीक है, my friends blank on a picnic in those days. उन दिनों वो जा रहे थे कहाँ पर, पिकनिक पर। तो यहाँ पर हो जाएगा, देखिए जा रहे थे बोलने में ही आ रहा है, तो यहाँ हो जाएगा सिंपली पास्ट कंटिन्यूअस। अब देखिए माय फ्रेंड तो नहीं है, माय फ्रेंड्स हैं, बहुवचन है, प्लूरल है, तो यहाँ पर वर गोइंग कर देंगे। ठीक है, गो के साथ में आई एन जी और माय फ्रेंड्स के अकॉर्डिंग यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब आ जाएगी वर। तो my friends were going on a picnic in those days, इस तरह से हो जाएगा। नेक्स्ट है, my friends blank for me at that time. उस टाइम मेरी फ्रेंड मेरा वेट कर रहे थे, तो यहाँ वेट का हो जाएगा वर वेटिंग, क्योंकि माय फ्रेंड्स हैं तो वर आ जाएगा और वेट का वेटिंग हो जाएगा। My friends were waiting for me at that time. The teacher blank the classroom before I blank school. Teacher पहुँच चुके थे, आ चुके थे क्लासरूम में मेरे प-, स्कूल पहुँचने से पहले। ठीक है, तो यहाँ हो जाएगा the teacher had enter the classroom before I reach the school. तो मैंने आपको बताया था पास्ट परफेक्ट का अगर सेंटेंस रहता है तो उसमें कभी-कभी आपको दूसरा जो सेंटेंस रहेगा वो पास्ट सिंपल का मिलेगा और फर्स्ट सेंटेंस रहेगा या सेकंड सेंटेंस आपका पास्ट परफेक्ट का हो जाएगा, फर्स्ट सेंटेंस आपका, अ, सिंपल पास्ट का हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट सेंटेंस तो हो जाएगा पर, अ, पास्ट परफेक्ट का, the teacher had enter the classroom before I reach the school, I reach the school हो जाएगा पास्ट सिंपल टेंस। ठीक है, <clears throat> नेक्स्ट है the movie blank before we reached the cinema. तो यहाँ हो जाएगा बिगिन का हैड बिगन और रीच का रीच्ड। यहाँ पर भी देखिए दूसरे सेंटेंस में पास्ट सिंपल आ जाएगा और फर्स्ट सेंटेंस में पास्ट परफेक्ट। मूवी स्टार्ट हो चुकी थी जब तक हम पहुँच, पहुँचे सिनेमा में या थिएटर में, तब तक मूवी स्टार्ट हो चुकी थी। तो चुकी थी, चुकी थे, चुके थे के लिए हो जाएगा पास्ट परफेक्ट और स्टार्ट हो चुकी थी उसमें सिंपली सिंपल पास्ट टेंस का यूज़ होगा। ठीक है, तो यहाँ हो जाएगा the movie had begun before we reach the cinema. The British blank over India since 1600, rule का हो जाएगा हैड बीन रूलिंग। जो ब्रिटिश है, अब देखिए सिंस 1600 टाइम को रिप्रेजेंट कर दिया यहाँ पर, तो आपका पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस हो जाएगा। जो ब्रिटिश है वो राज कर रहे थे इंडिया पर 1600 से, 1600 सन से। ठीक है, तो यहाँ पर हो जाएगा the British had been ruling over India since, since 1600। Next है I blank on that project for last eight months. तो यहाँ हो जाएगा देखिए लास्ट एट मंथ, ये भी शो कर रहा है टाइम से चलता आ रहा था, तो यहाँ पर हो जाएगा I had been working on that project for the last eight months. मैं इस प्रोजेक्ट पे काम कर रहा था आठ महीने से, पिछले आठ महीने से। ठीक है, तो आगे समझ में आपको ये पूरे आठों सेंटेंस आपको इस तरह से करेक्ट फॉर्म में लिखने थे। नेक्स्ट हम देखेंगे यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा लर्निंग बताया गया है, स्ट्रक्चर बताया गया है सिंपली आपको एक बार रिवाइज के लिए। तो देखिए चलते हैं रीड करने। फर्स्ट स्ट्रक्चर है सिंपल पास्ट टेंस का, जिसमें स्ट्रक्चर रहेगा सब्जेक्ट प्लस वर्ब की सेकंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट या एडवर्ब या अदर वर्ड्स हो जाते हैं। पास्ट कंटिन्यूअस में होता है सिंपली सब्जेक्ट के साथ में वॉज वर्ब प्लस वर्ब में, वर्ब की फॉर्म में, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लग जाता है, देन ऑब्जेक्ट, अदर वर्ब या एडवर्ब। पास्ट परफेक्ट में होता है subject plus had plus verb की थर्ड फॉर्म, यहाँ पर ये आपको ध्यान रखना है कि वर्ब की थर्ड फॉर्म को यूज होता है, प्लस ऑब्जेक्ट या अदर वर्ड्स या एडवर्ब आता है। पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस में सिंपली हैड के साथ में बीन लग जाता है और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लग जाता है। तो देखिए यहाँ हो जाता है structure subject plus had been plus verb की first form ING, object adverb plus since या फोर जरूर मिलेगा आपको इन सेंटेंस में। ठीक है, या अदर वर्ड्स के साथ में लास्ट जैसे पॉइंट ऑफ टाइम भी मिल सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर ये चीज़ ध्यान रखनी है। तो ये स्ट्रक्चर डन होता है पास्ट टेंस का, सभी पास्ट टेंस की फॉर्म आ गई यहाँ पर। तो ये डन होता है आपका worksheet 41 का सॉल्यूशन। इसी तरह हम आगे की वर्कशीट के सॉल्यूशन भी देखेंगे और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस आपकी कक्षा से रिलेटेड देखते रहेंगे। तो जुड़े रहे हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।